वाई गुरूची का खाल सा वाई गुरूची की फते वाई गुरू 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 16 सेप्टेंबर 2021 काहा पे वाई गुरू 2021 आज और 1616 में जब वाई गुरू मीरी पिरी दे मालक गुरू हर गोबिन सहीब जी यहां पर आकर 16 16 पर दो दिन को फॉर्टी एट आवर्स प्लस वाई गरू वो यह स्थान पर रुके थे एतियास इक स्थान स्पेशालिटी देखो मेरी पिरी निशान साहिब और टॉप यह गुरू का घर वाई गरू यहां पर पूरा पहाड उदर अगर टॉप पे तिरंगा वाई गरू अंटा पूदर लेकिन वाई गरू यह मीरी पिर निशान-साइंड निशान-साइब एक मतलब निशान आपकावाई गरू स्पेसिक के लिज़ी वाई गरू हर गूंविधा जी ने एक एसा स्थान पर सोलह searchoyoff şe अकाल तक साइब पेवाई गरू एसे मीरी पिरी निशान साहिब का किच्चन कभी जिंदगी में बंद नहीं हुआ इस पैसे फिकेशन है निशान साहिब का तो यह स्थान यह स्थान पर गुरु हर गोविन साहिब जी आए क्योंकि उन्होंने एक चोला दयार किया ता गुरुची के लिए और यही चीज के लिए वो कश्मीर विजट किака क्योंकि वह पंजद नहीं जा सकते थे क्योंकि एच जादा था लेकिन वाई गुरू का नाम भी लू तो सूर्य का किरन वाई गुरू तेजी से ये स्पेसिफिकली और उपर पूरा भाज ही भाज पूरा सेराउंडिंग ये पंजाब कोई फरक नहीं एक स्पेशल सेवादार से मिलने वो गुरू जी आते गुरू गुरू हर गोबिन सहीब जी वाई गुरू इतना पॉजिटिव जिन्होंने सिक फोज तैयार किया जिन्होंने वाई गुरू सिखा है लड़ना है देखो उपर वाई गुरू ये ही गुरू घर के सेवादार सेषल सेवादार प्रदान लीडरशिप जो पूरा करते संगतों को यहाँ पर वाई गुरू स्पेशल सेवादार जो हर चीज देखते हैं और हैड ग्रांती जी वाई गुरू जो गुरू गुरू साहिब जी के वाई गुरू सेरांडिंग्स में 24 गंटा अपना फर्ज अदा करते हैं उस पिता के लिए क्योंकि वह पिता नहीं को मैं गुरू मानने ओंग्रंट इसके लिए हमेशा आजर नाजर रहते हमेशा गुरू गुरू साहिब जी के पास में और अब यह स्थान पे यह जो स्थान दिख रहा है यह टेरिस जो दिख रहा है वाई गुरू यह टेरिस को जड़ा ध्यान से देखो कुछ काम अदूर सा रह गया है यहाँ पर क्योंकि सिक पॉपुलेशन यह इस रचोरी में जहाँ पर बंदा सिंग बादूर जी ने पहली बार सास लिया वहाँ पर थोड़ा सा पॉपुलेशन का में वाई गरू इसके लिए यह स्थान पर एक स्पेशल सेवा वह भी 400 साल प्लस एतियासिक ग मुगल जिनका नाम चागी रहे हो पता नहीं वहाँ पर कई तो है वह कुछ वहाँ पर कई तो हैं और रहता वहीं पर वाईगरू है लेकिन पिटां कि इस स्थान पर व्यह्क्रता देखो लेकिन यह सेवा करने का मॉका मिले ना तो वाईगरू, सेवा में अपना योगदन डालो, मैं इस गुरु घर का बैंक डिटेल्स डालूँगा, जिनको जैसा सेवा करने है, सेवा करो, तेरा, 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 सच्चा सौधा, जो 20 रुपय से शुरू हुआ, गुरुनानक देजी ने कहा, तेरा, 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 कभी खाली नहीं हुआ दस रुपया दस का चीज तेरा में गया लेकिन वो घर कभी खाली नहीं हुआ तो वाइगरू उस बाबे का महर रहेगा ना तो ये भी एकदम चड़दी कला से होना है सिंग कहा पर सिंग नहीं है वाइगरू जिस जमीन पर मिटी वह आपर सिंग रहेगा मा वाइल गरू चड़ी कला होता है यह देखो व्यू देखो और बाज ये ये जो नदी है जिसका फ्लो देखो पूरा आर्मी एरिया है ये सिख पॉपुलेशन बहुत कम है ये लेकिन एक चीज है संगतों से हाथ जोड़के बिलती है अब भी कभी भी जमू आओगे कसम का लो वाई गरू याँ पर आके मत्तों में टेकूंगा एक इतिहासिक स्थान है ये याँ पर आके मत्ता ना टेकूं तो अदूरा अदूरा सा यात्रा हो जाएगा 400 साल यानी मजाक नहीं है गरू हर गोबिन साहिब जिने वाई गरू ये स्थान पर आके 48 गंटे रुके वाई गरू तो सोचो कितना इंपोर्टेंस है ये स्थान का कितना पवित्र नगरी है ये वह पवित्र नगरी में बाबा बंदा सिंह बादूर जी भी बहुन होते है तो ये स्पेशालिटी है वाई गरू अब गुरू गुरू साहिब जी वाई गुरू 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 ग वाइग वाइग यहां से एक से रोपा मिला जिन्दर की मुपा वाइग विशान से एक तेस्टिफिकेशन देखो वाइग यह स्थान पर वाइगरू अगर मत्ता ना देखो अगर जमू कश्मी रहते हो ना वाइगरू आदा अधूरा है सब कुछ यही स्थान पर वाइगरू गुरू अर्बो बें साहथी दो दिन से ज़्यादा रुके दे गुरू आजर नाजर है यही पर हिम्मत भी यही से मिलता है सिक्रेट भी मेरा सब यही पर यहां पर मत्ता ना टेको मुझे जिन्देगी अदूरा अदूरा था थोड़ा सा चल के आ आयते तो गोड़ा पर आयते उस टैम पे कोई फ्लाइट ब्रेम बस कुछ नहीं चलोगा अपनी फॉज के साथ अपनी आर्मी के साथ जो सिक आर्मी उनके साथ में आयते तो फॉज के साथ यहां पर आके रुके थे हाथ में निशांस है वो भी मीरी पी रहर गोबिन साहब का ऐसा हित्यासिता है वा अजब कोई गरो और नीचे एथियास जो लिखा हुआ हुआ है वह भी दिखाऊंगा कि क्या हिस्टरी हैं औरagen उने अपने एक हाथ से एक ऐसा चोला कोई गरू इंका चोला वाई गुरू गुरू हर को मिर साहल जी का छोला ना होता तो वो गौालियर किले में वो राजाओं का क्या जो आते नहीं बाहर जो एक एक दागी को पकड़के कितने राजा बार है 52 राजा बार है एक एक दागी को पकड़के वो गौलियर के लिए में जो आज government permission नहीं दे रहे बंदी छोड दिवास बनाने के लिए वो ही एक टाइम ता वहां से राजा निकले थे एक ऐसा सेवा जो पिता वहाए गुरू गुरू गारे। कोभिन साइब जी ने सेवा किया उन राजाों का कि मैं निकलूँगा तो मेरे साथ में मेरे ये राजा भी निकलेंगे जो इनोसेंड है ऐसे सोच वहाए गुरू कंपल सरी यहां पे मत्ता थेको जब भी को जमू कश्मीर आएगे यह ते आस सबसे बड़ा है इस गुरुगर का घंडा खालसा यह टीम यह सेवादारों से भी मिलों हुआएगे यह देखो जूम करो यह घंडे को हुआएगे मालक मेरी पीरी दे मालक गुरु हर गोविन साहब जी का एक स्पेशल स्थार नियुक्त वाएगे अब अब शरॉड़ें पुरा व्यू मौंटें आर्मी एडिया सब कुछ यह लोगोगे लिए दो गूगे जाएगे जासर विए लंगरोला अवैगे किला वाएगे लंगरोला अब लंगरोला वाएगे में इस लगने वाले वाई गरू यह इस्ट्री गर्डवारा चट्टी बाट शयाही रज हो री वाई गरू बेको वाई गरू माई बगवंती जी ने एक चोला तयार किया था वाई गरू गरू जी के लिए यह हिस्ट्री है इस गुरुगर का ऐसे फाउज होना जलूरी है जरम सान मुलमना सिंह बादोची का ऐसे फाउज भी होना जलूरी है वाई गुरुज देखे यूद वाई बाई ऐसे फाउज ऐसे यूद को इकटा हो के सेवा करना चाहिए बाई वाई गुरुप वाई गरुप वाई गरुप आप में बाज वाए गरू क्या स्पेशल फोटो है मेरे लाइफ में फॉर्स टाइम ये फोटो देख रहा हूँ गुरु जी का वाए गरू गुरू हर गोबिन साहब जी कहें इसमें साफका परदान साब वह जो आपके फादर आप वाए गरू वह देखो वह लास्ट में जो खड़े ना आपका परदान साब वाए गरू ये देखो ये देखो जो जनम स्थान बबाब बंदा सिंग बादर जी के प्रदान ये उस टाइम से जुड़े गरूगर के वाए गरू ये देखो एक स्पेशल फोटो दश्मेश पिता गुरू गोबिंग सिंग जी महाराज पांच प्यार अब नीचे गुरू का लंगन ये रहा है और यहाँ पर देश के नूर देश के शान इंडियान आल्पी फॉज जो अगर बॉर्डर में ना खड़ा होना तो कोई अरे आराम कर लो कोई बात नहीं आराम कर लो ये ऐसे फॉर्स है बॉर्डर सेकुरिटी पॉलीस फॉर्स वाइगरू जो है जो टी में यहाँ पर आके रिलाक्स करने क्योंकि ये भी इंसान है ये भी ठकते लेकिन जब बात प्यूटी पर कोई परक नहीं पड़ता हमको सेवा करना देश का तब जाके सब सुकून में सोते ये स्पेशल सेवा ये यूट देखो जूता तक नहीं सारा अराम करने के टाप पर क्योंकि कभी भी कोई मेसेज आजा है यूटी करना है उनको ये स्पेशल सेवा और इस गुरू गर के जस्ट नीचे एजुकेशन भी है पढ़ा आते हुआ गरू बच्चों को शायद बच्चों के पास फीस ना भी हो तो मेरे को लगता है यहाँ पर सेवा फ्री में ये स्कूल भी एजुकेशन भी फ्री में देखो मैं शायद बोल र टिपिन लेके दो खाने के लिए यह बैग जितना बोलू उत्रा कमें इन जैसे वीरों को जितना बोलू वाई गुरू है जो और यह स्थान लंगर फ्री जो गुरू नानक देव जी का सच्चा सोदा था जो प्रता था एजुकेशन मुफ्ट अगर यही चीज हर गुरू के GAR में होगा है नुए गरू हर बच्चा पड़ेगा हर बच्चा ऐसे पोज में बरती होएगा सार्भ स्थ देश के लिए उलिट लट लेता ही आदेगा वाई गुरू कि वो हाई गरू पेपटा हो प्रते वाई गूर जी औक आल सा सौनेlor आपयो